आज हम देखेंगे लाभ और हानि से संबंधित उदाहरण। मीना ने 20 पेंसिलें पाँच रुपए की दर से और 40 पेंसिलें चार रुपए की दर से खरीदी। कुल पेंसिलों में से उसने चौवन पेंसिलों को चार रुपए की दर से और छह पेंसिलों को तीन रुपए की दर से बेच दिया। लाभ यानी प्रॉफिट अथवा हानि यानी लॉस प्रतिशत ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हमें खरीदी गई सभी पेंसिलों का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस या सीपी ज्ञात करना होगा। कुल क्रय मूल्य बराबर पाँच रुपए की दर से खरीदी गई बीस पेंसिलों का क्रय मूल्य धन चार रुपए की दर से खरीदी गई चालीस पेंसिलों का क्रय मूल्य बराबर सौ रुपए धन एक सौ साठ रुपए बराबर दो सौ साठ रुपए। इसी तरह अब हम मीना ने बेची हुई पेंसिलों का कुल विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस या एसपी ज्ञात करेंगे। कुल विक्रय मूल्य बराबर चार रुपए की दर से बेची गई चौवन पेंसिलों का विक्रय मूल्य धन तीन रुपए की दर से बेची गई छह पेंसिलों का विक्रय मूल्य बराबर दो सौ सोलह रुपए धन अठारह रुपए बराबर दो सौ चौंतीस रुपए। यहाँ हम देखते हैं कि कुल विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से कम है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस स्थिति में मीना को हानि होगी यानी लॉस होगा। चूंकि हानि बराबर क्रय मूल्य ऋण विक्रय मूल्य बराबर दो सौ साठ रुपए ऋण दो सौ चौंतीस रुपए बराबर छब्बीस रुपए। चूंकि हानि प्रतिशत बराबर हानि बटे क्रय मूल्य गुणा सौ प्रतिशत बराबर छब्बीस बटे दो सौ साठ गुणा सौ प्रतिशत बराबर दस प्रतिशत, यानी मीना को दस प्रतिशत की हानि हुई है। अगला उदाहरण, एक दुकानदार ने एक घड़ी एक हजार दो सौ पच्चीस रुपए में बेची जिस पर उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ हुआ। ज्ञात कीजिए घड़ी का क्रय मूल्य क्या होगा। वीडियो रोककर आप इसका जवाब पता करने का प्रयास कीजिए।
अब चलिए हम बताते हैं। यहाँ दुकानदार ने घड़ी को एक हजार दो सौ पच्चीस रुपए में बेचा है, यानी कि घड़ी का विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस एक हजार दो सौ पच्चीस रुपए है। उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ हुआ है। हमें ज्ञात है कि लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य गुणा सौ प्रतिशत और लाभ बराबर विक्रय मूल्य ऋण क्रय मूल्य। इसलिए हम कह सकते हैं कि लाभ प्रतिशत बराबर विक्रय मूल्य ऋण क्रय मूल्य बटे क्रय मूल्य गुणा सौ प्रतिशत बराबर विक्रय मूल्य बटे क्रय मूल्य ऋण एक गुणा सौ प्रतिशत। इस तरह से पंद्रह प्रतिशत बराबर एक हजार दो सौ पच्चीस बटे क्रय मूल्य ऋण एक गुणा सौ प्रतिशत। इसे हम इस प्रकार हल करेंगे, यानी कि पंद्रह बटे सौ बराबर एक हजार दो सौ पच्चीस बटे क्रय मूल्य ऋण एक, यानी कि पंद्रह बटे सौ धन एक बराबर एक हजार दो सौ पच्चीस बटे क्रय मूल्य, यानी कि एक सौ पंद्रह बटे सौ बराबर एक हजार दो सौ पच्चीस बटे क्रय मूल्य। इस तरह से क्रय मूल्य बराबर एक हजार दो सौ पच्चीस गुणा सौ बटे एक सौ पंद्रह, यानी कि क्रय मूल्य बराबर एक हजार पैंसठ दशमलव दो दो रुपये। इस तरह से घड़ी का क्रय मूल्य एक हजार पैंसठ दशमलव दो दो रुपये है। इस प्रश्न को आप अन्य आसान विधि, जिसे ऐकिक विधि भी कहते हैं, से हल कर सकते हैं, जिसे हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो आज हमने देखे लाभ और हानि से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएं और गलतियां।